So hello and welcome दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल की नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले delhi capitals टीम के बारे में, जो कि इस वीडियो में हम बात करने वाले दो बिगेस्ट अपडेटों के बारे में जो कि delhi capitals टीम के प्लेयर्स की तरफ से निकल के आ रही है। तो जानने के लिए इस वीडियो को हमेशा की तरह अंत जरूर दिख रहा भी delhi capitals टीम के फैन है और आप भी चाहते हैं कि delhi capitals की टीम I P L दो हज़ार तेईस की ट्रॉफी जीत जाए तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको दिल्ली कैपिटल टीम से जुड़ी हर अपडेट मिले सबसे पहले। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि अगर आपको भी delhi capitals टीम की न्यूज़ सबसे पहले देखनी है तो भी आप जल्दी से फॉलो कर लीजिए हमें टेलीग्राम चैनल पर, वहां पे आपको delhi capitals टीम की न्यूज़ सबसे पहले देखने को मिल जाएगी। दोस्तों चैनल का लिंक आपको हमारे कमेंट बॉक्स से मिल जाएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं पहले बिगेस्ट गुड न्यूज़ के बारे में, जो कि delhi capitals टीम के शानदार बल्लेबाज mitchell marsh की तरफ से निकल के आ रही है। जैसे कि आप लोग जानते हो कि हमें कल के दिन भारत और ऑस्ट्रेलिया की टीम के बीच पहला ओडीआई मुकाबला देखने को मिला था, जिसमें हम आपको बता दें कि इसी महामुकाबले में हमें mitchell marsh की तरफ से बहुत ही शानदार बल्लेबाजी देखने को मिली थी, जिसमें हम आपको बता दें कि mitchell marsh ने इस मुकाबले में पैंसठ बॉल खेली थी, जिसमें दस चौके जबकि पांच शानदार छक्के की मदद से इक्यासी रन बनाए थे। लेकिन जैसे कि आप लोग जानते हो कि इस मुकाबले में भारत की टीम ने बहुत ही रोमांचक मुकाबले में ऑस्ट्रेलियन टीम को हरा दिया था। लेकिन हम तो ये चाहेंगे कि mitchell marsh ऐसे शानदार बल्लेबाजी करते रहें ताकि delhi capitals टीम के लिए I P L दो हज़ार तेईस में भी वो delhi capitals टीम को I P L दो हज़ार तेईस की ट्रॉफी जिता दें। दोस्तों वहीं बात की दूसरी बिगेस्ट अपडेट के बारे में, तो जैसे कि आप लोग जानते हो कि हमें I P L दो हज़ार तेईस की शुरुआत इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस से कंफर्म देखने को मिलेगी। इसी बात को देखते हुए delhi capitals टीम चाहती है कि I P L दो हज़ार तेईस से पहले सभी delhi capitals टीम के प्लेयर्स एक साथ जुड़ जाएं ताकि वो I P L दो हज़ार तेईस की प्रैक्टिस कर सकें। जैसे कि आप लोग जानते हो कि delhi capitals टीम का पहला मुकाबला हमें एक अप्रैल दो हज़ार तेईस को कंफर्म देखने को मिलेगा, जो कि लखनऊ टीम के अगेंस्ट होगा। इसी बात को देखते हुए delhi capitals टीम चाहती है कि वो पहले मुकाबले में शानदार खेल दिखाए ताकि वो I P L दो हज़ार तेईस की शुरुआत शानदार तरीके से कर सके। इसी बात को देखते हुए delhi capitals टीम के असिस्टेंट कोच परवीन आमरे और James Hughes Delhi Capitals team के साथ जुड़ गई हैं ताकि वो delhi capitals टीम के प्लेयर्स के साथ प्रैक्टिस कर सकें। दोस्तों तो बिगेस्ट अपडेट थी जो कि delhi capitals टीम के प्लेयर्स की तरफ से निकल के आ रही थी। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं आपके मुताबिक delhi capitals टीम की प्लेइंग इलेवन कैसी होनी चाहिए। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो मिलते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो में।